को एक नाम से और जाना जाता है नरक चतुर्दशी।
बिल्कुल ठीक।
इसके पीछे का क्या इतिहास है?
भगवान कहते हैं मैं क्यों धरती पे आता हूँ? तो भगवान कोई वीडियो शूट करवाने धरती पर नहीं आते, जैसे आजकल सेल्फी का दौर चल रहा है।
बिल्कुल सही बात।
भगवान धरती पर आता आते हैं धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। हे अर्जुन, मैं धर्म को संस्थापित करने के लिए इस धरती पर प्रकट होता हूँ। वास्तव में तो वह शक्ति भगवान की शक्ति है।
भगवान।
जिस प्रकार से मैं उदाहरण देता हूँ, मुख्यमंत्री के पास जो शक्ति है, प्रधानमंत्री के पास जो शक्ति है, या विधायक, सांसद या तमाम संवैधानिक पदों पर जो शक्ति है, वह तो संविधान प्रदत्त शक्ति है। तो दोनों दिन मनाना चाहिए, दोनों ही माननी चाहिए, क्योंकि दोनों ही शास्त्रों के द्वारा निर्दिष्ट है।
तो कौन सी मानी जाए, मतलब दोनों मानी जाए कि
तथापि वैष्णवों के अंदर प्राय यह होता है, खासकर श्री रामानंद संप्रदाय में, कि हम लोग कार्तिक कृष्ण चतुर्दशी को, जो दीपावली के एक दिन पहले होती है, हनुमान जी की जयंती मनाते हैं और हनुमान जी का विशिष्ट पूजन करते हैं।
हम्म। अब अगर अपन चतुर्दशी की ही बात कर रहे हैं तो इसको एक नाम से और जाना जाता है नरक चतुर्दशी।
बिल्कुल ठीक।
इसके पीछे का क्या इतिहास है और क्या जी।
दुनिया जानती है कि भगवान का जो अवतार होता है वह दो कामों, वैसे तो भगवान के अवतार का मुख्य प्रयोजन एक ही है श्रीमद् भगवद गीता में। भगवान कहते हैं मैं क्यों धरती पे आता हूँ? तो भगवान कोई वीडियो शूट करवाने धरती पर नहीं आते, जैसे आजकल सेल्फी का दौर चल रहा है।
बिल्कुल सही बात।
भगवान धरती पर आता आते हैं धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। हे अर्जुन, मैं धर्म को संस्थापित करने के लिए इस धरती पर प्रकट होता हूँ।
हम्म।
अब प्रश्न कि धर्म स्थापित कैसे होगा? तो भगवान क्या करते हैं धर्म को स्थापित करने के लिए? तो भगवान इसी श्लोक के पूर्व श्री गीता शास्त्र में बता रहे हैं, परित्राणाय साधु नाम, मैं अच्छे लोगों का परित्राण करता हूं। परित्राण मतलब उनकी रक्षा करता हूं।
रक्षा कर।
और जो दुष्ट हैं, विनाशाय च दुष्कृताम, दुष्कृताम विनाशाय, दुष्टों के विनाश के लिए प्रकट होता हूं। तो जब भगवान दुष्टों का विनाश करते हैं, वैसे ही एक दुराचारी दुष्ट थे नरकासुर।
हम्म।
नरकासुर बड़े विचित्र थे। कहते प्राग ज्योतिषपुर, उसको आधुनिक पूर्वी भारत का कोई वह राज्य है, असम के आसपास या असम।
हम्म।
उस प्राग ज्योतिषपुर में एक नरकासुर नाम का राजा था, बड़ा शक्ति संपन्न था। शक्ति को पचा पाना या शक्ति को अच्छे काम में लगाना या शक्ति को सत्पुरुषों की तरफ मोड़ देना, ये बहुत कम लोगों से हो पाता है।
बिल्कुल।
थोड़ी सी शक्ति आते ही व्यक्ति बिफरने लगता है, उसको लगता है कि अब मुझे शक्ति प्राप्त हो गई, अब मैं कुछ भी कर सकता हूँ। गीता में भगवान ने कहा है कि ऐसा जो करने लगता है कि मैं ही सिद्ध हूं, मैं ही शक्ति संपन्न हूं, अहंकार विमूढ़ात्मा कर्ता हमिति मन्यते।
अहंकार।
हे अर्जुन, न तो वह सिद्ध होता है न वह शक्ति संपन्न होता है, क्योंकि संसार में कहीं भी शक्ति दिखाई पड़ रही है, वह शक्ति उसकी नहीं है। वास्तव में तो वह शक्ति भगवान की शक्ति है।
भगवान की
जिस प्रकार से मैं उदाहरण देता हूं, मुख्यमंत्री के पास जो शक्ति है, प्रधानमंत्री के पास जो शक्ति है, या विधायक, सांसद या तमाम संवैधानिक पदों पर जो शक्ति है वह तो संविधान प्रदत्त शक्ति है, और संविधान के पास किसकी शक्ति है? लोक की शक्ति है, लोगों की शक्ति है, उसी से शक्ति प्राप्त है।
लोगों की
अब यदि किसी को पद प्राप्त करके ऐसा लगे कि अब मैं तो राजा हो गया, नहीं, ये संभव नहीं है। ये लोकतंत्र में भी संभव नहीं है और राजतंत्र में भी संभव नहीं था, गणतंत्र में भी संभव नहीं था। गणतंत्र में तो गणी लोगों को चुनते थे। वैसे ही यहाँ पर नरकासुर को लगा कि अब तो मैं राजा हो गया, तो वह क्या करने लगा। जब व्यक्ति गड़बड़ा काम गड़बड़ होने लगता है तो वह दो चीजों का हरण करना शुरू करता है। जहां अच्छी स्त्री दिखेगी मनुष्य निशाचर हो जाएगा, जो भी अच्छी स्त्री दिख रही है वो मेरी हो जाए, जो भी अच्छा धन दिख रहा है वो मेरा हो जाए, जो भी अच्छी संपत्ति दिख रही है वो मेरी हो जाए। यही तो राक्षस के गुण है। रावण क्या करता था?
दुराचारी इसे ही कहते
दुराचारी के यही काम है, जो भी जहां शक्ति है अच्छा है वो मुझे प्राप्त हो जाए। संसार की सारी स्त्रियों को अपनी ही पत्नी बनाना चाहता था नरकासुर, इसलिए स्त्रियों को उठा करके कैद में बंद कर दिया। जब भगवान को पता लगा कि इतना दुराचारी है, भगवान ने उस नरकासुर का वध किया इसी नरक चतुर्दशी पर। और जब उन महिलाओं को भगवान ने मुक्त कर दिया कि जाओ अब तुम इस दुराचारी के, दुराचारी से मुक्त हो, महिलाओं ने खड़े होकर के भगवान यशोदानंदन से कहा, हे भगवान, स्त्रियों और पुरुषों का जो एक भेद है, सामाजिक भेद जो उनकी शारीरिक संरचना के कारण है, वह पहले भी था, आज भी है, आगे भी रहेगा। स्त्रियों ने भगवान श्री कृष्ण से कहा कि हे भगवान, आप तो जगत रक्षक हैं, लेकिन अब हमको कौन पिता रखेंगे, कौन भाई हमें आश्रय देगा, कौन पति हमें आश्रय देगा, कौन पुत्र हमें अपनी माता कहेगा, ये संभव नहीं है। तो उन्होंने कहा फिर क्या, अब बोले हम कहाँ जाएंगे, सारा संसार में अनाचार होने लगेगा, अतः अब हमें कौन आश्रय प्रदान करेगा। भगवान ने उन सोलह हजार सौ महिलाओं को आश्रय प्रदान किया। इसीलिए कहते हैं भगवान श्री कृष्ण के सोलह हजार एक सौ आठ रानी है, उन सबको वह स्थान प्रदान किया जो स्थान उनकी आठ पटरानियों को प्राप्त था।
एक सौ आठ।
तो नरकासुर पे भगवान के विजय का पर्व बनाने के लिए हम लोग नरक चतुर्दशी इसको कहते
तो इसका नाम नरक चतुर्दशी ही क्यों रखा गया? क्योंकि ये तो असुर का नाम था, उसके ऊपर हमने एक दिन बना दिया कि नरक चतुर्दशी, क्योंकि रावण का भी वध हुआ था, लेकिन रावण के नाम से कोई इस तरीके
हैं। ऐसा कैसे बना दिया? नहीं, रावण के, रावण का वध हुआ था, उसको लोग दशहरा कहते हैं ना, आज दस मुख थे रावण।
दशहरे में
और आपको यहाँ जान के आश्चर्य होगा, हमारे यहाँ तो बड़े बड़े विद्वानों के नाम मेघनादारी सूरी, विशिष्टाद्वैत वेदांत के बहुत बड़े विद्वान थे।
जी। हम्म। जी।
मेघनादारी, मेघ के जो शत, मेघनाथ के जो शत्रु हैं वे कौन है? श्री लक्ष्मण है। तो लक्ष्मण, तो हमारे यहाँ ऐसा नहीं है।
हम्म।
नरकासुर पर विष्णु विजय के पर्व को मनाने के लिए कि भगवान ने किसको मारा, भगवान ने नरकासुर को मारा, ये स्मृति बनी रहे हम लोग, इसलिए हम बात कर रहे हैं।
जी। और शायद इसीलिए हम आज ये बात कर रहे हैं क्योंकि नरक नाम बिल्कुल।
ये जी।
मैं आपको थोड़ा सा पीछे ले जाना चाहूंगा। आपने एक बात कही थी कि रूप चतुर्दशी के दिन हनुमान जी का भी प्रकट हुए हैं, या जब आपने बताया तो उसके बारे में थोड़ी सी रोशनी डालिए कि ये
देखिए, हमारे यहाँ दास का मतलब होता है सेवक।
जी।
सेवक और स्वामी ये संबंध है। शास्त्रों में कहा गया है कि सेवक और स्वामी यह जो संबंध है, इसी संबंध से व्यक्ति ईश्वर का सेवक है और वे जो ईश्वर है, परमात्मा श्री राम, परमात्मा श्री कृष्ण, भगवान नारायण, वे हमारे स्वामी हैं।
हम्म।
सेवकों में सबसे पहले जिनका नाम आता है भगवान के सेवकों में, वे निर्विवाद रूप से माता अंजना से प्रकट हुए श्री रामदूत, भगवती सीता के शिष्य महात्मा श्री हनुमान जी महाराज हैं। अब हनुमान जयंती को लेकर के हमारे यहाँ दो प्रकार की चीजें प्राप्त होती है।
दो प्रकार, बिल्कुल।
चैत्र मास में जब परमात्मा श्री रामचंद्र जी महाराज शुक्ल पक्ष में नवमी पर, रामनवमी पर प्रकट होते हैं, उससे छह दिन बाद चैत्र शुक्ल पूर्णिमा को हमारे यहाँ श्री हनुमत जयंती का पर्व मनाया जाता है।
हम्म।
ठीक है, मनाना चाहिए क्योंकि शास्त्रों की आज्ञा है, शास्त्रों ने उस तिथि का निर्देश किया। लेकिन शास्त्रों में ही कार्तिक कृष्ण चतुर्दशी पर भी श्री हनुमान जी का जन्मोत्सव कहा गया है। मैं एक श्लोक सुनाता हूँ। वैष्णव मताब्ज भास्कर, जिसके रचयिता हैं मध्यकालीन भक्ति आंदोलन के महाप्रवर्तक महात्मा कबीर, महात्मा रविदास, महात्मा धन्ना, महात्मा पीपा, महात्मा सेन के परमाचार्य गुरु भगवान श्री रामानंदाचार्य, उनका एक ग्रंथ है वैष्णव मताब्ज भास्कर। वैष्णव मताब्ज भास्कर में वे लिखते हैं, स्वात्याम कुजे शैव तिथौ तु कार्तिके, स्वाति नक्षत्र में मंगलवार को शैव तिथि अर्थात चतुर्दशी को स्वात्याम कुजे शैव तिथौ तु कार्तिके, कार्तिक मास में कृष्णे, कृष्ण पक्ष में कृष्णेंजना गर्भत एव साक्षात, माता अंजना के गर्भ से साक्षात मेषे कपीट प्रादुर्भूत शिव स्वयं, मेष लग्न में भगवान शिव स्वयं ही कपियों के राजा के रूप में प्रकट हुए। तो क्या करना चाहिए? व्रतु व्रतादिना तत्र तदुत्सवम चरेत, व्रत आदि करे मनुष्य और तदुत्सवम चरेत, हनुमान जी महाराज के जन्म के उत्सव का आचरण करे। अतः जो कल्याणकामी भक्त हैं, जो अपने जीवन में भक्ति को बढ़ाना चाहते हैं, जो वैष्णवता को बढ़ाना चाहते हैं, संस्कार को बढ़ाना चाहते हैं, ज्ञान को बढ़ाना चाहते हैं, हनुमान जी में सारे ही हैं। ये जोरदार बात है। बल बुद्धि विद्या देव मोही, वे बल के भी स्वामी हैं, बुद्धि के भी स्वामी हैं, ज्ञान के भी स्वामी हैं।
बिल्कुल। हरो कलेश
उनमें ज्ञान, कर्म और भक्ति, जब ज्ञान की आवश्यकता होती है तो वे प्रवचन कर देते हैं। उन्होंने तो दुराचारी रावण को भी प्रवचन किया।
बिल्कुल।
जब कर्म की आवश्यकता होती है कि संजीवनी बूटी कौन लेकर के आएगा, तो वे कर्मयोगी हो जाते हैं। और रघुपति प्रिय भक्तम वातजातम नमामि, जब भगवान के भक्तों की सूची बनती होगी तो मुझे लगता है निर्विवाद रूप से उसमें सर्वप्रथम स्थान प्राप्त करने वाले लंका दहन वानर ध्वज श्री हनुमान, अर्जुन के रथ पर आकर के हनुमान जी इसीलिए विराजमान हुए। नारायण जब रथ को चला रहे हैं तो वे अपने परम दो भक्तों को लेकर के रथ चला रहे हैं।
तो ध्वज
तो हनुमान जी की महिमा अपरंपार है। आपने बिल्कुल सही कहा, कार्तिक कृष्ण चतुर्दशी हनुमत जयंती है और उस दिन हनुमान जी के गुणों का कथन करना चाहिए, हनुमान जी की जो महिमा है वो अपनी बाल गोपालों को, बच्चों को समझाना चाहिए कि श्री हनुमान जी जैसा हमको क्यों बनना है।
इसमें हनुमान जयंती फिर कब मनाई जाए? मतलब दो है, दो कैसे हो सकती है इसके पीछे, मतलब कैसे?
देखिए, अपने यहाँ विचारों में बहुत विविधता है। हम लोग एक किताब वाले लोग नहीं हैं।
जी।
हमारे यहाँ एक पुस्तक नहीं है कि उसमें जो लिख दिया गया वो अंतिम है। हमारे यहाँ तो विचारों का प्रवाह कभी रुकता नहीं है। ऋषियों ने, महर्षियों ने, आचार्यों ने, वैष्णवाचार्यों ने विचार किया और इस तिथि को उन्होंने हनुमत जयंती के रूप में कहा। वहीं पुराणों में व कुछ संहिताओं में चैत्र शुक्ल पूर्णिमा, जो चैत्र की पूर्णिमा है, वह भी हनुमत जयंती है। तो दोनों दिन मनाना चाहिए, दोनों ही माननी चाहिए, क्योंकि दोनों ही शास्त्रों के द्वारा निर्दिष्ट है।
तो कौन सी मानी जाए, मतलब दोनों मानी जाए कि
तथापि वैष्णवों के अंदर प्राय यह होता है, खासकर श्री रामानंद संप्रदाय में, कि हम लोग कार्तिक कृष्ण चतुर्दशी को, जो दीपावली के एक दिन पहले होती है, हनुमान जी की जयंती मनाते हैं और हनुमान जी का विशिष्ट पूजन करते
जी। हम्म। तो ये थे हमारे साथ शास्त्री कोसलेंद्रदास जी, जिन्होंने बताया कि, अ, सनातन के बारे में हमें जानकारी दी, हमें हमारे त्योहारों के बारे में बताया। दीपावली जो एक, एक दिन का नहीं ज-, बल्कि पांच दिनों का एक, अ, त्योहार है, एक उपलक्ष्य है, जिसके बारे में उन्होंने गहराई से हमें जानकारी दी। इसके लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया।
हैं। धन्यवाद, नमस्कार।
आप देखते रहिए Nagari Media। मैं हूं अभिजीत शर्मा।